किसी भी स्थिती में सामाने खाना चॉकलिट खाने की सामने बेतर नहीं हो सकता इस विशे पर बहस करना चाहते हैं तो हम एक चुनाटी लेकर आए हैं इस बात का पता लगाने के लिए कि या बात सच है या नहीं माइक, मुझे यहां अच्छा लग रहा है वा, कितने चम के लिए रंग की पेंसिले हैं मुझे पुरा यकीन है कि मेरा खाने लाइक है स्वादिस्ट, बहुत बढ़िया मुझे यकीन है कि मेरे असली पेंसिल ज़्यादा उपयोगी होंगे इसके मदद से मुझे वो सब कुछ मिल सकता है जो मैं चाहता हूँ तुम्हे कितनी जलन हो रही है सूजी कितना ताजा और मुझे पता है कि आप मुझे क्या चाहिए एक नया आइफोन या कितना अच्छा है क्यों तुम्हें ही सारे सामान मिले जा रहे हैं और मुझे कुछ नहीं मुझे चीजों को अपने हाथों में लेना होगा यह असली नहीं लग रहा है ओ यह चाकलेट से बना है क्या तुम थोड़ा मेरे शाथ सेयर कर सकती हो मेरा सुझाव है कि हम एक सौधा करें अगर तुम अपना हुआ आइफोन मुझे दो तो मैं तुम्हें दे दूँगी मेरे पास एक बेतर आइडिया है यह डरावना कॉक्रोट मुझे सब कुछ पाने में मदद करेगा मुझे कॉक्रोट से डर लगता है फिर मिलेंगे सुझी हाँ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ एक जादू के चड़े धन्यवाद तुम्हें यह घड़ी क्यों ले आई हो वैसे मैं अपने वाले को खा सकती हूँ यह चॉकलेट का बना हुआ है और मैं क्या करूँ शाइद यह घड़ी बिखाने लाइक हो नई यह नई है मेरे दिमाग में कोई आईडिया भी नहीं आ रहा है वाँ क्या यह सच में समय को वापस ला सकता है बिश्वास नहीं हो रहा है मेरे पास टाइम मशीन है मुझे नया पेसिफायर चाहिए सोजी तुम कितनी प्यारी हो मैं तो कहता हूँ कि मुझे अभी इस घड़ी की जर्वत नहीं है बस अब रोना बन करो तुम अब यह सही है अब मैं शांती से खा सकता हूँ अब वाँ जॉइस्टी चोकलेट मैं कितना किस्मत वाला हूँ शायद मेरी भी है ख्वाब में भी ऐसा मत सोच न सोजी इस बार मुझे अच्छी चीजे मिली है शायद तुम मुझे एक बार देना चाहो मुझे पता था तुम बहुत लालची हो तो ठीक है फिर मुझे जो चाहियों मैं खुद ले लूँगी खुश्बू अच्छी है मैं कहा हूँ यह किसी तरह का गेम है मुझे अपना ध्यान के इंद्रित करने और चॉकलेट बार पकरने की जरुवत है वाब यह बहुत सारे है तुम्हे वाब सब कहां से मिला मैंने जीता है और अब मैं उसे खाऊँगा अपने हाथ दूर रखो यह मेरे है कोक बुरा नहीं है मैं खुशू मैं भी इसे पीना चाहता हूँ पर तुम मुझे कुछ नहीं दे रही हो देखो मुझे क्या मिला है चॉकलेट के तरह खुश्बू आ रही है और इसके अंदर कुछ है कैंडी वाब बहुत बढ़िया मुझे भी एक दो प्लीज बस एक सेकेंड मैं सबसे अच्छा चुनना चाहता हूँ सोजी यह तुम्हारे लिए है तुम कितने अच्छे दोस्त हो मैं खटने वाली हूँ सर्प्राइज वाब नोट इससे ज़्यादा और किस चीज के उमीद कर सकती हूँ मेरा थोड़ा अजीब लग रहा है क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता यपी अब मैं वो सब कुछ खरीद सकती हूँ जो मेरा दिल चाहेगा जैसे कि एक बड़ा केक यह बहुत सुन्दर है वाब सोजी मैं इसे खरीदना चाहता हूँ ठीक है मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है मैं तुम्हें एक टुकड़ा दे सकती हूँ तुम्हें लगता है कि तुम बहुत स्मार्ट हो तुम मैं भी उतना ही स्मार्ट हूँ सोजी क्या तुम मुझे एक और टुकड़ा दे सकती हो और फिर एक और फिर दूसरा बहुत बड़िया तुम्हारे सातिया व्यापार अच्छा रहा तुमने धोके से मेरा सारा केक ले लिया खर मैंने तुम्हें समय पर पकड़ लिया अब यह मेड़क तुम्हें कैसा लगेगा इसे छुनने में थुड़ा आजीव लग रहा है मेड़क कितना डरावना है अरे वापरे अब इतने नखरे मत करो इस बार मुझे कुछ क्यों नहीं मिला सबसे महत्पुन बात यह है कि मुझे एकदम नया आईपैड मिला है शान्त हो जाओ माइक यह रहा तुम्हारा धन्यवाद यह कुछ भी नहीं मिलने से तो बेटर है तुम क्या कर रही हो गेम खेल गई हूँ काश मैं भी वो कर पाता लेकिन एक चॉकलेट आईपैड पर ऐसा नहीं हो सकता क्या मैं तुम्हारे वाले के साथ खेल सकता हूँ मुझे परिशान मत करो माई हाथ दूर रखो अच्छा तो तुम ऐसे खेलना चाहती हो तब तो मुझे अपना ही तरीका अपनाना होगा सूजी चलो मैं तुम्हारी एक फोटो खीशता हूँ मुझे पता था मुझे तो बस तुम्हें एक चॉकलेट स्टैचू में बदलना था अब मैं एकी समय पर खेल और खाद दो लो सकता हूँ तुमने ऐसा करने की हीमत कैसी किमाई वाव लेगोज बहुत बढ़िया वाव सई कह रही हो मुझे ये चोटे खिलो आने बहुत पसंद है मुझे लगता है मेरे ब्लॉक्स तो चॉकलेट के बने हैं तो मेरे वाले असली हैं इसलिए मुझे लगता है कि इसे पुराने तरीके से ही इस्तेमाल करना होगा मैं इसको मुमबती से सजाता हूँ अब तो ये एकदम केक की तरह लग रहा है वाव बहुत अच्छा लग रहा है अपसोस है कि मैं इसे खा नहीं सकता आइडिया देने के लिए धन्यवाद माइक मैं भी ऐसा ही केक बनाती हूँ कितना स्वादिस्ट मुझे थोड़ा दो मुझे पता था तुम नहीं मानती इसलिए मैं पहले से एक योजना त्यार करके आया हूँ इस लेगो चुमबक की मंदद से मैं सब ले लूँगा मिल गया मेरा लेगो केक कहा है शारलेट तुमने मुझसे ब्रश क्यो लिया वापस करो लेकिन मैं भी मेकप करना चाहती हूँ अब मेरे बोलने का समय है वाप अब हमारे पास दो ब्रश है मेरा थोड़ा अजीब लग रहा है वाप यह चॉकलेट से बना हुआ है मुझे पूरा यकिन है कि ब्रश सिर्फ सुरुवात है ओ, कच्ची मचली यह तो बहुत गंदा लग रहा है और मेरा वाला तो बहुत अच्छा लग रहा है मैं तो उसे चूमने के लिए भी तयार हूँ मुझे भी वो चाहिए लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जो मुझे मिला है वो ही खाना पड़ेगा ची, कितना गिनोना आके तुम यह कैसे कार पा रही हो मुझे समझ नहीं आ रहा हमें तुम्हें पुरसकार देनी क्या आउ सकता है कमिला अरे यह क्या, मैं अब जलपरी बन गई हूँ वा, तुम तो बहुत खुबसुरत लग रही हो धन्यवाद, हाँ मुझे भी यह रूप बहुत पसंद आ रहा है क्या तुम्हारी मचली वास्तम में चादूई है? शायद मेरी भी हो ठीक है शारलेट, मैं तुम्हें भी सर्प्राइज दूँगी उप्स, ऐसा लग रहा है कि कोई बहुत बढ़ी मचली में बदल गया है बहुत बढ़िया पड़ी खोला, बहुत बढ़िया आरे हाँ, मैं तो इसके सपने काफी दिनों से देख रही थी मेरी मोतन मुझे थोड़ी अजीब सी दिख रही है ओ, मुझे समझ आ गिया, यह चौकलीट का बना हुआ है यह असली कोला से भी बेतर है मुझे पूरा यकिन है कि यह सोड़ा भी बहुत स्वादिस्ट है थोड़ा मेरे लिए भी डालो हाँ, जरूर यह लो मेरा कहना है कि हम यह कोला साथ में पीते है कोला में चौकलीट का स्वाद, वाह, बहुत बढ़िया मैं देख रही हूँ कि तुम लोगों का ध्यान थोड़ा हट गया है अब समय है तुम लोगों को खुश करने का चलो एक छोटी सी बाट कोला कहीं से लीक हो रहा है ओ, एक छेद है तुमने सब कुछ गिरा दिया कमीला माफ करना, मैं ऐसे नहीं करना चाह रही थी मुझे ऐसा लग रहा है कि यह कैक्टिस है आ, काटा चुप गया मेरे वाले से कोई ख़द्रा नहीं है क्योंकि यह चॉकलेट का बना हुआ है मेरी तो किस्मत ही खराब है निराश होने के लिए बहुत जल्दी है मैं इसे अभी ठीक कर दूँगी यह कैक्टिस मुझे वाइल्ड वेस्ट की याद दिलाता है अगर मैं वहां रहती तो निश्चित रूप से एक काव बॉई बन जाती और शारलेट से लड़ती मैं इतनी आसानी से हार नहीं मानूँगा मैं भी कुछ कम नहीं निशाना लग गया फिर से काटा चूप गया तुम सपने कम देखा करो जब मैं कलपना लोग में थी एक अच्छा विचार मेरे दिमाग में आया मैं एक स्ट्रॉ का उप्योग करके कैक्टस का रस पियूँगी काफी अच्छा है क्या तुम्हें किसी अच्छे चीज की खुश्बू आ रही है यह पिज़ा है और यह अभी भी गर्म है मैं एक टुकडा लूँगी आ अदर्द हो रहा है खेर कोई बात नहीं मैं तुमसे बदला लूँगी शार्लेट तवैसको की एक दो बुन्द और बस तुम मेरे साथ साजा करना चाहोगी मैं तो अपने आपको रोक नहीं पा रही हूँ यह बहुत स्वादिस्ट है और बहुत ज़्यादा तीखा यह सब तुम्हारे लिए है कमीला और इसे छोड़ने के बारे में सोचना भी मत जब तक तुम लोग बातों में लगी हो लड़की हो मुझे लगता है मैं इसे थोड़ा खालू तुम लोगों की इन बातों से मेरे भूग जाग गई है वैसे चॉकलिट पीजा भी कुछ होता है यह अपसोस की बात है कि कमीला इसे नहीं खा पाएगी मैं इसे नहीं लूँगी नहीं ले लो जब हम आपस में बहस कर रहे थे मेरा पीजा कहीं चला गया मुझे समझ नहीं आ रहा है कि वो कहा गए मुझे कुछ अनुमान है वाली मुझे तुमसे यह उमीद नहीं थी मैंने कुछ नहीं किया है हलाकि इसके लिए बहस करना मुर्खिता पूर्ण है एक चॉकलेट का बना हुआ चमच निश्चित रूप से एक असली चमच से बहुत बेतर है कितना अच्चा हुगा अगर दोनों चमच खाने लाइक हो नई, मेरा वाला बिलकुल स्वादिस नहीं है आह, मेरे दाथ, लगबख तूठी गये थे रोना बंद करो शार्लेट अ मैं तुम्हे अच्छा मैसूस करवाती हूँ यहा क्या है मेलकशेक, बहुत बढ़िया हम इसे और रंगिन बनाते है मैं भी ऐसा कर सकती हूँ अच्छा यदि तुम्हे कोई आपती नहीं हो तो जैसा है वैसा ही छोड़ दे अच्छा ठीक है लेकिन मेरे पास एक चॉकलेट चमच है अरे नहीं वह पिगल गया है पर यह कॉक्टेल्स चॉकलेट वाला बन गया है बहुत ही ज़्यादा स्वादिस्ट यह तो बहुत अच्छा हो गया पर यह मूचे तुम पर अच्छी नहीं लगती वाह कंगी शायद यह एक संकेत है कि हमें अपने बालों को ठीक करने की आवशकता है चलो करते है यह ठीक से नहीं हो रहा है मुझे लगता है तुम्हारा कंगी चॉकलेट का बना हुआ है तुम सही कह रही थी यह चॉकलेट का बना हुआ है तुम लोग थोड़ी उप गई हो लड़कियों चलो अब थोड़ा मजा करते हैं उपस ओ, कंगी मेरे बालों में अटक गई है रुको, मैं तुम्हारी मदद करती हूँ मैं इसे अभी बाहर निकाल दूँगी शायद थोड़ा और जादू डालने की जर्वत है कंगी निकल गई यह सब पर ध्यान मत दो, यह सब हमारी परी कीचाल है अच्छा है थोड़ा कुछ खा लो साधारन जॉइस्टिक और मैं उसके साथ क्या करूँ ऐसा लग रहा है कि मेरे वाले को खाया जा सकता है इसकी महट चॉकलेट की तरह है और इसका स्वाद भी थोड़ा मुझे भी खाने के लिए दो नई, इस बार नहीं चिंता मत करो कमीला सब कुस तुम्हारे हाथों में है मुझे लगता है मुझे समझ आ गया है क्या करना है कितनी बुरी बात है शारलेट मेरे साथ नहीं खेलना चाहती है खैट मुझे खुदी सब कुछ करना होगा तो बाएं चलो या क्या हो रहा है मैं तुम्हें अपने इशारे पर नचाह रही हूँ क्या तुम थोड़ी सावधानी पूर्वक कर सकती हो मुझे तो अब मज़ा आने लगा है तुम मज़े रोक नहीं सकती चलो इस बटन को दवाती हूँ बहुत मज़ेदार और अब यह वाह क्या जटका है और अब यह मैं एक योद्धा हूँ लगता है खेल नियंत्रन से बाहर होने लगा है रुको शारलेट अब इसे खत्म करने का समय है वाह लगता है अब मेरे हाथ मेरे नियंत्रन में है लगता है अब मैं खत्रे में हूँ एक बहुत ही जादा चौकलेटी और बहुत ही मज़ेदार चुनाती खत्म होने वाली है पर आप अभी और देखना चाहते हैं तो फिर इस मज़ेदार ब्लूपर्स को देखें हमें पूरा यकीन है कि यह आपको पसंद आएंगे और अगर यह भी काफी नहीं है तो फिर आप क्राफ्टून्स के अन वीडियोज को देखें बहुत सारे हैं